Namaskar Doston, बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर dhirendra shashtri का 4 जुलाई 2024 को जन्मदिन है। वो इस दिन 28 साल के हो जाएंगे। छतरपुर के बागेश्वर तीर्थ क्षेत्र में धूमधाम से उनका जन्मदिन मनाने की तैयारी हुई, लेकिन उनका जन्मदिन मनाने के लिए लाखों श्रद्धालुओं का जनसैलाब उमड़ पड़ा। देखिए इन तस्वीरों में लाखों लोग दिखाई दे रहे हैं। इस वाली तस्वीर में भी देखिए, यहाँ पर भी देखिए, इसमें भी और इसमें भी dhirendra shashtri दूर से ही सबको नमस्कार कर रहे हैं, लेकिन dhirendra shashtri को देखने वाली जो जनता है वो काफी उत्साहित दिखाई दे रही है। लोग एक के ऊपर एक चढ़े जा रहे हैं सिर्फ एक बार dhirendra shashtri की झलक पाने के लिए। दोस्तों, इससे एक दिन पहले हाथरस में भोले बाबा का एक सत्संग हुआ था, उसमें भी यही भीड़, इसी वजह से हादसा हो गया था। करीब पचास हजार की अनुमति दी गई थी, लेकिन लाखों की भीड़ वहां पर इकट्ठा हो गई थी। यहाँ भक्त बाबा के पैरों की धूल लेने के लिए आए हुए थे और धूल लेने के चक्कर में, बाबा को देखने के चक्कर में इस कदर भगदड़ मच गई कि करीब 122 लोगों की मौत हो गई और कई लोग घायल हो गए। कईयों की तो जान इसलिए चली गई दोस्तों क्योंकि चिकित्सा व्यवस्था ही ठीक से नहीं मिल पाई, हॉस्पिटल में एम्बुलेंस नहीं मिल पाई, डॉक्टर नहीं मिल पाया। अब दोस्तों बाबा पर भी आ, सवाल उठ रहे हैं, गिरफ्तारी की तलवारें लटकी हुई हैं, लेकिन भक्तों ने अभी भी इससे कोई सीख नहीं ली है, ऐसा दिखाई दे रहा है। अभी भी बाबाओं के पागलपन में जनता अपनी जान जोखिम में डालने में लगी हुई है। आपको बता दें कि हाथरस में भोले बाबा के सत्संग के हादसे से dhirendra shashtri भी काफी डरे हुए हैं। वो इतना घबराए हुए हैं कि उन्होंने व्यवस्था नहीं होने का हवाला देते हुए भक्तों से हाथ जोड़कर अपील की है। उन्होंने एक वीडियो भी जारी किया था जिसमें वो 4 जुलाई को बागेश्वर धाम नहीं आने के लिए कह रहे हैं, बल्कि वहीं से जहां पर जो भी है, जहां पर भी लोग ठहरे हुए हैं, श्रद्धालु ठहरे हुए, वहीं से उनका जन्मदिन मनाने की अपील कर रहे हैं। देखिए वीडियो में।
दो तारीख से ही, एक तारीख से ही जन समुदाय बागेश्वर धाम के पागलों का मेला बहुत ज्यादा लग गया और भीड़ बहुत ज्यादा पहुंच गई। आप लोगों के सुरक्षा के भाव को दृष्टिगत रखते हुए जो जहां है वहीं से उत्सव मनावे, घर बैठकर हनुमान चालीसा वृक्षारोपण करके उत्सव मनावे।
लेकिन दोस्तों पंडित dhirendra shashtri की अपील का भी बागेश्वर धाम के भक्तों पर कोई असर होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। 1 जुलाई से ही यहाँ पर dhirendra shashtri का जन्मदिन मनाने के लिए भक्तों की भीड़ पहुंच रही है। इसके चलते बागेश्वर धाम पर जो व्यवस्थाएं की गई थी वो भी काफी फीकी पड़ गई हैं। 3 जुलाई की सुबह से ही लाखों की संख्या में लोगों का जो हुजूम था वो यहाँ पर उमड़ चुका था, लेकिन 4 जुलाई को यानी कि आज के दिन, जिस दिन dhirendra shashtri का जन्मदिन है, उस दिन पूरे मैदान पट पड़ा हुआ था जनता से। हजारों लाखों की संख्या में लोग यहाँ पर dhirendra shashtri के दर्शन के लिए खड़े हुए थे।
इस पर बागेश्वर धाम सरकार के ऑफिशियल पेज से दोस्तों एक ट्वीट भी किया गया है और कई तस्वीरें शेयर करके बताया गया है कि देखिए किस तरीके की भीड़ यहाँ पर उमड़ी है। लिखा गया है कि कोई मानने को तैयार नहीं, बारिश हो रही है, पूज्य सरकार ने अपील कर ली, बागेश्वर जनसेवा समिति ने अनुरोध कर लिया, लेकिन बागेश्वर धाम के पागलों को कौन समझाएगा। करीब तीन से चार लाख लोग आज भी धाम पर एकत्रित, सिर्फ उनकी एक झलक पाने सभी भक्त एकत्रित हो गए। अद्भुत है आपकी माया सरकार। गौर करने वाली बात यह है कि बाबा भक्तों को पागल कह रहे हैं और कहीं ना कहीं उनकी बात में सच्चाई भी है, क्योंकि हाथरस के हादसे के बाद ना तो बाबा ने कोई सीख ली है और ना ही उनके भक्तों ने। सिर्फ अपील करने से कुछ नहीं होता है दोस्तों। dhirendra shashtri को भी पता है कि उनके कार्यक्रम में किस तरीके की भीड़ उमड़ती है और आज तो फिर उनका जन्मदिन था, तो जाहिर तौर पर भीड़ और ज्यादा होने ही वाली थी। ऐसे में कोई बहुत बड़ा कदम उठाना उनको चाहिए था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। दोस्तों उनको प्रेमानंद महाराज से भी सीख ले लेनी चाहिए। आपको बता दें कि हाथरस में लोगों की जान जाने की जो घटना थी उससे वृंदावन के प्रसिद्ध प्रेमानंद महाराज भी काफी आहत हुए थे। प्रेमानंद महाराज ने इस पूरी जानकारी को, इस पूरे घटना को देखते हुए अपने आश्रम में भी अब एक बड़ा एक्शन ले लिया है। उन्होंने भक्तों को अब दर्शन न देने का फैसला ले लिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने आश्रम श्री हित राधा केली कुंज तथा लंबी लंबी कतारों में होने वाले जो अपने दर्शन हैं, उनके जो दर्शन हुआ करते थे, उनको भी अब अनिश्चितकालीन तक के लिए बंद कर दिया है। यानी कि आपको बता दें कि पहले प्रेमानंद महाराज के दर्शन के लिए लाइनें लगाई जाती थीं। जब वो रोड पर चलते थे तो उनके अगल-बगल लाइनें लगती थीं और लोग उनके दर्शन करते थे। लेकिन सिर्फ हाथरस की घटना को देखते हुए उन्होंने इतना बड़ा फैसला लिया कि अब दर्शन को ही, दर्शन देने को ही बंद कर दिया। लेकिन dhirendra shashtri अपने जन्मदिन पर उमड़ी भीड़ दिखाकर अपनी लोकप्रियता जाहिर करने में लगे हुए हैं। उन्होंने अपील तो कर ली, लेकिन अपील सुनने वाला कोई नहीं है। और अगर वो चाहते तो प्रेमानंद महाराज की तरह ही कोई बहुत बड़ा कदम उठा सकते थे, अपने जन्मदिन के प्रोग्राम को कैंसिल भी कर सकते थे या एक छोटे स्तर पर भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। अब तस्वीरें पोस्ट करके अपनी पॉपुलैरिटी दिखा रहे हैं। खैर, अब इतने बड़े हादसे के बाद हाथरस वाले बाबा तो फरार हो चुके हैं, लेकिन जनता को अब इससे सीख ले लेनी चाहिए, क्योंकि जान जनता की ही जाती है। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।